नमस्कार, मेरा नाम है शिवम मिश्रा और आप देखना शुरू कर चुके हैं Skm Yoga. पिछले वीडियो में हमने Dhyanbinduupnishad के लगभग लगभग पचपन छप्पन श्लोकों की बातें की हैं। दो वीडियो ऑलरेडी मैं बना चुका हूं जिसमें Dhyanbinduupnishad लगातार चल रहा है। क्योंकि Dhyanbinduupnishad 106 श्लोकों से युक्त है, इसलिए हमें थोड़ा सा ये वीडियो तीन चार हिस्सों में बनाना पड़ा है। आइए आज अंठावनवें श्लोक से आगे करते हैं। इसके पहले जो मैंने बातें की थी, जो श्लोकों के अनुसार था, वो नाड़ियों से संबंधित था कि कितनी प्रकार की नाड़ियां हैं और उनका नाम क्या है, किस प्रकार से बहत्तर हजार नाड़ियों में बहत्तर प्रमुख हैं, उनमें भी दस जो नाड़ियां हैं वो प्रमुख हैं और उसके इतर दस प्राणों की भी बात Dhyanbinduupnishad करता है। अंठावनवां श्लोक है, एते नाड़ी सहस्रेषु वर्तन्ते जीव रूपिणः प्राण पान वासो जीवो हृदयादो हृदयादो सर्वम प्रधावती। यानी कि हजारों नाड़ियों में प्राण जो है वो जीव के तौर पे, मतलब जैसे जीवन है उस प्रकार से वास करता है। प्राण के देखिए कई स्वरूप हैं। जीवन का एक, जैसे आपने देखा होगा कुछ चीजें, जैसे फॉर एग्जांपल पर्दे को ले लीजिए या किसी बेड वगैरह को ले लीजिए या किसी घर में निर्जीव वस्तु को देख लीजिए आप, तो कुछ दिनों तक तो वो बहुत अच्छी दिखती है, थोड़े समय बाद वो डल होती चलती चली जाती है। वास्तविकता में उसका प्राण जो है वो धीरे धीरे समाप्त हो जाता है। आप जब प्राण विज्ञान पढ़ेंगे तो इस सिद्धांत को बहुत अच्छे से समझ पाएंगे कि आखिर मैं किस सिद्धांत की बातें कर रहा हूं। आप प्राण सिर्फ जीवन में ही हो ये आवश्यक नहीं है, जीवन के इधर भी बहुत सारी चीजें हैं जहां प्राण की अपेक्षा की जाती है। कोई चीज प्राणवान दिखती है, जैसे कुछ पेड़ हो गए, है ना, कुछ नॉन लिविंग थिंग्स भी होती हैं जो प्राणवान होती हैं और उनके अंदर से भी प्राण जाता है। तो वही बात यहाँ कही जा रही है कि नाड़ियों में प्राण जीवन के तौर पे निवास करता है और प्राण अपान ये दोनों एक दूसरे में, मतलब इनके वशीभूत होकर ही जीव जो है वो लगातार विचरता रहता है। यानी कि जो प्राणों में से दो प्राण है, प्राण और अपान, ये दोनों प्राणों की महत्ता बताई जा रही है। आगे आप देखेंगे तो बताएंगे कि कौन सा प्राण कैसे गमन करता है और क्या है आगे के श्लोकों में। उनचास फिफ्टी नाइन्थ श्लोक है, उनसठवां श्लोक है। वाम दक्षिण मार्गेण चंचल तत्वान दृश्यते अक्षिप्तो भुजदंडेन यतो चलति कंदुकः प्राणापान समक्षित तस्त दवज्वन विश्रमेत अपानात् कर्षति प्राणोपान प्राणाच्च कर्षति खगर्जु द्वितीये तदो जनाति स योगितः हकारेण बर्हति सकारेण विषेत् पुनः हंस हंसे तत्मं मंत्रं जीवो जपति सर्वदा शतानि षट् दिवरात्रं सहस्रेण विशन्ति एतान संख्यावितं मंत्रं जीवो जपति सर्वदा अजपा नाम गायत्री योगी नाम मोक्षदा सदा। ये जो तिरसठ तक मैंने आपको श्लोक सुनाया है, अगर आप योग शास्त्र के अध्ययन में जाएंगे तो आप इस बात को देखिए, ये आपके जीवन का बड़ा महत्वपूर्ण श्लोक साबित होने वाला है। क्यों होगा, इसको, इसके अर्थ को जब आप समझेंगे तो आप जान जाएंगे कि मैं ये बात आपसे क्यों कह रहा हूँ। इसका अर्थ है कि प्राण कभी दाएं मार्ग से गमन करता है, यानी कि दाहिने हिस्से से जब आप श्वास लेते हैं तो दाएं मार्ग से गमन करता है और कभी बाएं मार्ग से गमन करता है। परंतु चूंकि हमारी जो प्रकृति है वो बहुत चंचल होती है, इसलिए हमारे समझ में नहीं आता है। उदाहरण के तौर पे जैसे किसी गेंद को फेंक दिया जाए और गेंद लगातार इधर उधर दौड़ती रहती है, ठीक उसी प्रकार प्राण और अपान द्वारा भी लगातार अपने जीव जीव के अंदर जो है वो लगातार उसकी गति ऐसी हो रही है जो कभी जीव उसको देख नहीं पाता है। अपान और प्राण जो है ये एक दूसरे को खींचने की ठीक वैसी ही प्रक्रिया है जैसे पक्षी जो है रस्सी से बांध दिया जाए तो कभी पक्षी रस्सी को अपने ऊपर खींचता है, कभी रस्सी जो है पक्षी को पीछे की तरफ खींचती है। ये प्राण और अपान से संबंधित बात है। अब जो इस बात को समझ जाता है उसे क्या कहते हैं, वो ही योगी कहा जाता है। अब इसके अग, अगली जो लाइन है ये आपका इकसठवां श्लोक जो है, इकसठवां बासठवां श्लोक जो है वो इसी बात पे बताता है कि हकार जो है, हकार ध्वनि से बाहर जब भी प्राण जाता है तो एक अवस्था वो हो गई, और वापस जब सकार में अंदर प्रवेश करता है तो दूसरी अवस्था ये हो गई। तो ह और स का सिद्धांत इसमें आता है, यानी कि हंस, हंस का जो है वो जीव, जीव के अंदर एक हंसात्मक गति हमेशा हो रही है और ये लगातार इस प्रकार हो रही है कि यदि आप योगी जन इसमें फोकस बना लें, सिर्फ और सिर्फ उनको उस प्रोसेस को समझ लेना है। जब आप अपने अंदर आने वाले प्राण और अपान के कॉरिलेशन को समझ जाएंगे कि किस किस टेंडेंसी से वो up and down up and down हो रहा है, तो जब भी आप मंत्र जपेंगे तो वो एक अजपा जप के तौर पे आपके अंदर प्रतिष्ठित हो जाएगा। यानी कि मैं आपसे कुछ बोल रहा हूं, बोलने के दौरान भी मेरे मन के अंदर गायत्री मंत्र चल रहा है। और ये कहा गया है इसमें कि ये गायत्री मंत्र जो है, इसमें ये आती भी है लाइन कि ये गायत्री मंत्र मोक्षदायिनी होती है, योगिनाम मोक्षदाम सदा, अजपा नाम गायत्रीम योगिनाम मोक्षदा सदा, यानी कि ये अजपा गायत्री जो है ये मोक्ष प्रदायिनी होती है। और ये किसके लिए है? ये योगियों के लिए है। योगियों को चाहिए कि वो प्राण और अपान के बीच में संतुलन समझ सके। योगियों को चाहिए कि जब भी श्वास और प्रश्वास के गति में जाएं तो वो उस विषय वस्तु को आत्मा आत्मार्पित कर सकें जिस विषय वस्तु के कारण से पूरी श्वास आपकी लगातार चल रही है। और यही आपको योगी बनाने के, यानी योगियों के प्रमुख लक्षण के तौर पे स्थापित करती है। आगे का है चौसठवां श्लोक है, अस्या संकल्प मात्रेण नरः पापै प्रमुच्यते है अनया सदृशे विद्या अनया सदृश्यो जपः अनया सदृश्यम पुण्यम न भूतम न भविष्यति। ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, न भूतम न भविष्यति।
येन मार्गेण गंतव्यम ब्रह्मस्थानम निरामयम मुखेनाच्छाद्य तद्वारम प्रसुप्ता परमेश्वरी प्रबुद्धा वहनि योगेन मनसा मरुता सह सूचिद वद्गुणमादाय व्रजित्र सुषुम्नयाः उद्घट्योत्पाटकं तु यथा कुंचित्या हठात् कुंडल्यात योगिनां मोक्षद्वारम विभेदयेत। ये अगेन बहुत इंपॉर्टेंट है और मार्कआउट करने वाली बातें हैं इसमें। क्या है कि जो अजपा गायत्री की जो बात की जा रही है, जिसको बोलते हैं ना अस्या संकल्प मात्र नरह पाप प्रमुच्यते, यानी कि इसके संकल्प मात्र से व्यक्ति पाप कर्मों से मुक्त हो जाता है। यानी कि जो व्यक्ति ये ये सिर्फ समझने लग जाए, अजपा गायत्री की पूरी प्रोसेस को जान जाता है। देखिए गायत्री को यदि आपको समझना है तो मेरा मानना है कि आपको हमारे गुरुदेव पंडित श्री राम शर्मा आचार्य के द्वारा लिखित एक पुस्तक है गायत्री महाविज्ञान, दो खंडों में लिखी हुई पुस्तक है। आप यदि आपको मौका मिले तो आप गायत्री को पढ़िए। गायत्री Dhyanbinduupnishad का जो हिस्सा है गायत्री के विषय में जो बताया गया है वो बहुत विस्तार से बताया है गुरुदेव ने गायत्री महाविज्ञान में। और गायत्री के जितने चौबीस प्रमुख रूपों की जो बात है वो, या एक सौ आठ अन्य रूपों की बात है वो, और संपूर्ण विज्ञान जो है क्या है गायत्री का मंत्र का सामान्य अर्थ क्या है, गायत्री कैसे तीनों लोक से संबंधित है, क्यों उस मंत्र को गायत्री कहा जाता है और गायत्री वास्तविकता में है कौन, इन सारी बातों को जब आप जाके देखेंगे तो गायत्री महाविज्ञान में देखने को मिलेगा। वही बात कर रहे हैं कि जो Dhyanbinduupnishad कहते हैं कि जो सिर्फ संकल्प कर लेता है अजपा गायत्री की या सामान्य गायत्री की भी, वो तमाम पापों से मुक्त हो जाता है। ये इस मार्ग से योग जो है वो बड़े आराम, योग साधक जो होता है वो बड़े आराम से ब्रह्मपद तक को प्राप्त कर सकता है। इसके समान, गायत्री के समान अजपा गायत्री की बात की जा रही है कि कोई विद्या नहीं है, ना तो कोई जप है और ना ही कोई पुण्य है, जो ना पहले कभी किसी को प्राप्त हुआ है और ना कभी किसी को प्राप्त हो सकेगा। यानी इसके समकक्ष, इसके बराबर की बात की जा रही है कि ये अद्भुत है और इससे प्राप्त होने वाला पुण्य भी अद्भुत है और इससे प्राप्त होने वाला जो, जो आउटकम है वो भी अद्भुत है। क्या है कि वही योग के द्वारा, जो बाहरी योग है उसके द्वारा जागृत होने वाली कुंडलिनी है, उस, उस, उस गायत्री वाले पथ पर जब आप अग्रसर होते हैं तो वो <clears throat> प्रसुप्त प्रसुप्त स्थिति से भी उठ के और सहायतार्थ हो जाती है। और जब आप वो जागृत कर लेते हैं, जब वो जागृत हो जाती है तो सुषुम्ना मार्ग से मन और प्राणवायु के साथ धीरे धीरे ऊर्ध्वगमन की तरफ चलती है और ऊर्ध्वगमन करते हुए योगी को वो बताते हैं, योगी की उस, उन शक्तियों को का उद्घाटन करती है, उन शक्तियों को उद्घाटित करती है, उन शक्तियों को जागृत करती है जिन शक्तियों के द्वारा योगी वास्तविकता में ब्रह्मपद को प्राप्त करता है, है ना। जैसे लगातार चाबी लगाने से ताले खुल जाते हैं, ठीक उसी प्रकार की बात है। कुंडल्याम यया योगी मोक्ष द्वारम विभेद है कुंडली के जागरण के साथ ही योगी मोक्ष द्वार को भी विभेद विभेद कर लेता है, यानी उसको खोल लेता है। कहने का मतलब ये है कि अजपा गायत्री की महत्ता बहुत महत्वपूर्ण है। आप Dhyanbinduupnishad को थोड़ा सा अगर आप सम टोटल करके देखिए, आपको दिखेगा कि कितने तरीके से एक एक स्टेप बाय स्टेप चीजें बताई जा रही हैं। पहले बताया गया शुरुआती श्लोकों में कि आखिर ध्यान की महत्ता क्या है, फिर बताया गया धीरे धीरे योग के विषय में, फिर बताया गया नाड़ियों के विषय में, फिर बताया गया प्राण के विषय में, अब बताया जा रहा है मंत्र की तमाम शक्तियों के विषय में, जिसमें गायत्री और गायत्री से प्राप्त होने वाले लाभों का वर्णन है। ये है अड़सठवां श्लोक तक। आगे के श्लोक है, कृत्वा संपुटितौ करो दिद्दतारम बद्वा पद्मासनम गढ़म वक्षासि सन्निधाय चुगम ध्यानम च तच्चेतसि वाराम वरम मपात मूर्धमनिलम प्रचारण पूरितम मुंच प्राणमुपोति बोधमतुलम शक्ति प्रभावान नरः। इसका मतलब ये है कि <clears throat> पद्मासन लगाने की बात है। देखिए, आपको मार्कआउट करके रखना चाहिए कि कौन कौन सा आसन किस किस उपनिषदों में कौन सा आसन बताया गया है। ध्यान बिंदु में ये बात बताई गई है कि सुदृढ़ता पूर्वक पद्मासन लगा के बैठिए, दोनों हाथों को संपुटित करके दृढ़ता पूर्वक ठोड़ी को वक्ष भाग यानी कि कंठकूप में दबाइए। मुद्रा की बात हो रही है, जब आप बंध लगाते हैं ना, जालंधर बंध की बात है कि पद्मासन लगाइए और दोनों हाथ को संपुटित कीजिए, आराम से एक दूसरे के ऊपर रखिए और फिर जालंधर बंध लगाइए। फिर चित्त का स्वरूप अपने मस्तिष्क में, अपने मन मस्तिष्क में चित्त के स्वरूप पे फोकस कीजिए और बार बार अपान वायु को ऊपर की ओर भेजिए और फिर धीरे धीरे प्राण वायु को नीचे की तरफ भेजिए। और जब आप लगातार इस पे फोकस करते हैं तो धीरे धीरे आपको कुंडलिनी शक्ति का बोध होता है। मुंच प्राण मुपौती, है ना, बोध मतुलम शक्ति प्रभावान नरः, यानी कि जो प्रभावी शक्ति है, जो प्रभावशील है, उस शक्ति का आपको धीरे धीरे ध्यान होने लग जाता है। कृत्वा संपुटितौ करो दृढ़ दृढ़तरम, है ना, <clears throat> बद्वात पद्मासन, यानी पद्मासन बाद के धीरे धीरे अपने अपने आप को संपुटित कीजिए और फिर आप देखेंगे थोड़े समय के बाद कि आप कुंडलिनी पे फोकस बना पा रहे हैं। लेकिन ये तब होगा जब आप गायत्री को लगातार जप रहे हों। आगे देखते हैं। पद्मासन स्थितो योगी नाड़ी द्वारेषु पूरयन मारुतम कुबयन अस्तु समुक्तो नात्र संशय। यानी कि जो योग साधक पद्मासन में बैठकर नाड़ी द्वार से, यानी कि जो नाड़ी का द्वार है नासा छिद्र से मुख्य तौर पे माना जाता है, उससे प्राणवायु को खींचता है और कुंभक के द्वारा उसे रोकता है, वो सुनिश्चित रूप से मोक्ष प्राप्त करता है, इस संदेह में गुंजाइश कोई नहीं है। अब ये मार्क आउट करने वाली बात है। अगेन इंपॉर्टेंट प्रश्न बनता है कि कौन से Dhyanbinduupnishad में किस आसन में किस आसन को मोक्ष द्वार का प्रदायता माना गया है या कौन सा बंध है जो अति महत्वपूर्ण है इत्यादि बातें। तो पद्मासन है, पद्मासन के द्वारा फिर उसके बाद प्राणवायु को खींचना है, फिर कुंभक के द्वारा उसे रोकना है और यही मोक्ष का दायी होता है। ये है सत्तरवां श्लोक। आगे है इकहत्तरवें श्लोक में अंगानाम मर्दनम कृत्वा श्रम जातेन वारिणः कटम कटम्मलवाण त्यागी क्षीरपानरतः सुखी ब्रह्मचारी मिताहारी योगी योग परायणः अब्दादूर्धम भवेत सिद्धो नात्रम कार्य विचरणा। यानी कि प्राणायाम के परिश्रम के द्वारा जो जो भी स्वेद निकलता है, यानी जो पसीना निकलता है, उन्हें अंगों में ही मल लेना है और कटु अम्ल और नमक का परित्याग करके, यानी कटु यानी कड़वे पदार्थ, अम्लीय पदार्थ जो तेल मसाला होता है और नमक का धीरे धीरे परित्याग करना चाहिए। और दुग्ध का सेवन करने वाले व्यक्ति ही सुखी रहते हैं, क्योंकि फिर उनके शरीर से जो जो स्वेद निकलता है उसमें गंध नहीं रहती है, वो बदबूदार नहीं रहता है, वो सिंपल और धीरे धीरे योगियों के जैसा होने लग जाता है। ऐसा माना जाता है कि योगियों के शरीर से खुशबू आती है, अच्छी अच्छी सुगंध आती है, दुर्गंध नहीं आती है। क्यों? क्योंकि फिर वो अपने आहार विहार को इसी प्रकार का रखते हैं। तो जो भी बताया जा रहा है कि जो भी योगी इस प्रकार योगस्थ हो जाता है और अल्पाहार करने वाला ब्रह्मचारी हो जाता है, वो अंतराल में, एक साल के अंतराल में ही सिद्धियों को प्राप्त कर लेता है, इसमें कोई संशय नहीं है, है ना। अंगनाम मर्दनाम कृत्वा श्रम जायते न वारिणः, यानी अंगों में उसका मर्दन कीजिए जो श्रम के द्वारा प्राप्त हुआ है, है ना। आ, क्या पसीना, कटु अम्ल वाण त्यागी क्षीर पान परतः सुखी, यानी कि कटु हो गया और ये अम्लीय भोजन हो गया, मसाला वगैरह हो गया, इनको छोड़िए और फिर दूध पीजिए, ऐसे से व्यक्ति सुखी रहता है। आगे है तिहत्तरवां श्लोक है, कंदोद कंदोधर्वम कुंडलिम शक्ति सहयोगी सिद्धि भाजनम अपान प्राण यो रैक्यम क्षयन मूत्र पुरी पुरुषयो युवा भवति वृद्धोपि सततम मूल बंधनात्। कितनी बढ़िया बात है कि युवा जो है, जो जो वृद्ध है वो भी युवा हो जाता है, युवा भवति वृद्धोपि, जो बुढ़ा है वो युवा हो जाता है। सततम मूल बंधनात्, जो लगातार मूल बंध का अभ्यास कर रहा है। परक्षीण भागेन संपीड्य योनि कंच कंचेद गुदम अपान मूर्धम उत्कृष्यम मूल बंदियो मुच्यते उडायणाम कुरते यस्माद् विश्रांत महाखग उड्डयनम तदेव स्नात बंधो विधीयते उदरम पश्चिम पश्चिमं ताड़म नाभेर्दुर्वम नाभेर ऊर्ध्वम तु कारयेत। यानी कि Dhyanbinduupnishad की बात करें कि Dhyanbinduupnishad कंध के ऊपरी भाग में स्थित कुंडलिनी शक्ति से योग साधक जो है वो सिद्धि को धीरे धीरे प्राप्त कर लेता है और जो लगातार मूल बंध का अभ्यास करता है और मूल बंध के अभ्यास से अपान और प्राण में एकीकरण करना शुरू कर देता है और एकीकृत होना शुरू हो जाता है उसका प्राण, तो फिर उसका उसका बड़ा सकारात्मक लाभ है।
आगे कहते हैं कि मलमूत्र के क्षीण हो जाने पे बूढ़ा व्यक्ति भी जवान हो जाता है। एड़ी भाग से लेकर और एड़ी भाग को दोनों एड़ी भागों से योनि स्थान को दबाए और मल द्वार को संकुचित करें। अपान वायु को ऊपर की तरफ खींचे और इस समस्त प्रक्रिया को मूल बंद के नाम से जाना जाता है। मूल बंद करना मतलब एनस पार्ट को जब आप ऊपर की तरफ खींचते हैं और इस आसन में बैठते हैं, जैसे चाहे आप पद्मासन ले लीजिए, चाहे सिद्धासन ले लीजिए, चाहे योनिबद्धासन ले लीजिए, ये तीनों आसन बड़ा लाभकारी होता है मूल बंद को। अगर मैं अन्य उपनिषदों के आधार पर भी बताऊं तो, तो ये क्या है, ये बड़ा लाभकारी इसमें बताया जा रहा है Dhyanbinduupnishad में कि ऐसा व्यक्ति कभी बूढ़ा नहीं होता है। <clears throat> और ध्यान बंद की भी विधि बताई जा रही है कि जिस प्रकार, जिस प्रकार महापक्षी जो है वो बिना थके लगातार उड़ता है और कई हजार किलोमीटर उड़ सकता है, उसी प्रकार पेट की पश्चिम यानी कि पेट की जो इंटरनल मसल्स है उसको पीछे की तरफ खींचना और नाभि को ऊपर की तरफ जब आप खींचते हैं तो ये उड्डयन बंध की प्रक्रिया कही जाती है। आगे के श्लोकों में आप इसको और अच्छे से देखेंगे। उड्डयनोपयम बंधो मृत्यु मातंग केसरी बंदती ही शिरोजात माधोगाम निभोज भोजलम ततो जालंधरो बंधः कर्म दुःखोधिनाशनम जलांधरे कृते बंधे कर्ण संको संकोच लक्षणे न पीयूषम पतयग्नौ न च वायु प्रधावति कपाल कुहरे जिह्वा प्रविष्टि विपरीतगा भ्रुवारंतर्गता दृष्टि मुद्रा भवति खेचरी न रोगो मरणम तस्य न निद्रा न क्षुधा न तृषा। बहुत बढ़िया लाइनें हैं, मार्क आउट करिए, ये आपके नेट में चाहे काम आए या ना आए, लेकिन जीवन में तो काम आएगी। न रोगो मरणम तस्यम न निद्रा न क्षुधा न तृषा, बहुत इंपॉर्टेंट, यानी कि जो इसे सिद्ध कर लेता है। खेचरी मुद्रा की बात की जाए कि खेचरी मुद्रा जो है जो सिद्ध कर लेता है। आगे से मैं बताता हूँ शुरुआत से, फिर इसका अर्थ भी बताऊंगा। उड्डयनोपम बंधो मृत्यु मातंग केशरी, यानी कि उड्डयन बंध मृत्यु के निमित्त उसी तरह है जैसे गजराज के लिए सिंह निमित्त बनता है। यानी कि ऐसा नहीं है कि बहुत इजीली हनन मृत्यु कर ले, जो व्यक्ति उड्डयन बंद करता है वो, वो इतने जल्दी उसकी मृत्यु नहीं होती है और वो लंबे समय तक जीवन को प्राप्त करता है। जैसे आकाश से उत्पादित जल को नीचे आने की अपेक्षा ऊपर की ओर अवरुद्ध कर लिया जाता है, तो इसी प्रकार का ये उड्डयन बंध भी है। उड्डयन बंध में और जालंधर बंध की बात की जा रही है कि जब आप इन तीनों बंधों को देखिए, कहना क्या चाहते हैं हम कि उड्डयन हो गया, जालंधर हो गया और मूल बंध हो गया, ये सब बहुत महत्वपूर्ण है। अगले जब आप अठहत्तरवें श्लोक को देखेंगे, ततो जालंधरो बंधः कर्म दुखोद्यनाशनम जालंधर कृत्य बंदे कर्ण संकोक्ष लक्षण, यानी कि कर्म बंधन और पाप जन्य दुखों का भी नाश कर दे, ऐसा है ये जालंधर बंध। जालंधर बंध करते समय कंठ को सिकोड़ा जाता है जिससे वायु की गति जो है वो रुक जाए, तो इसे टच करते हैं, रुक जाए और अमृत के अग्नि में गिरने की संभावना बनी रहे। अब आगे खेचरी मुद्रा की बात की जा रही है। भुरो भुवोर अंतर्गता दृष्टि मुद्रा भवती खेचरी, यानी कि खेचरी मुद्रा कहते हैं जिसमें जिह्वा को उल्टाकर कपाल कुहर में प्रविष्ट किया जाए और अपनी दृष्टि को दोनों भौहों के बीच रखा जाए, यानी कि ये मुद्रा जो होती है।
इसमें रखा जाए और इसके सिद्ध होने से न क्षुधा रहती है, न रोगो न रोग है, मरणम तस्य न निद्रा न क्षुधा न तृषा, यानी ना तो जल्दी मृत्यु होती है, ना तो जल्दी नींद आती है, ना तो क्षुधा यानी कि भूख लगती है, और ना ही किसी प्रकार की तृष्णा रहती है, ना ही कोई भय रहता है। इक्यासीवां श्लोक है। न च मूर्छा भवे तस्यं यो मुद्रां वेत्ति खेचरीं पीड्यते न च रोगेण लिप्यते न च कर्मणा बद्धेत न च कालेन यस्य मुद्रस्ति खेचरीः चित्तं खरति ये यस्य जिह्वा भवति खेगता तेनिशां खेचरी नाम मुद्रा सिद्ध नमस्कृता खेचर्या मुद्रा यस्य वीवर लंबी कोर्धवतः बिन्दुचरति नो यस्य कामिन्या लिंगितस्य च यावद्विदु स्थितो देहे तावान मृत्युभयं कृतः। इंपॉर्टेंट लाइन खेचरी के बारे में। खेचरी के विषय में मैंने आपको पहले ही बताया है कि खेचरी के बड़े सिद्ध हस्त यदि कोई योगी हुए हैं इस समय पूरे पृथ्वी पे तो वो रहे हैं देवरहा बाबा। देवरहा बाबा की खेचरी मुद्रा ही रही है। देवरहा बाबा जो थे, बाबा इसलिए क्योंकि उम्र दराज थे, बूढ़े हो चुके थे हम लोग जब उनको देखे थे, इसलिए बाबा ऐसा नहीं कि वो कोई बाबा वाला काम करते थे, वो वाले बाबा नहीं थे, तो वो बड़े सिद्ध योगी। लेकिन देवरहा बाबा इसलिए क्योंकि वो उनकी उम्र 600 साल के आसपास मानी जाती है और बहुत लंबे समय तक जीते। और संयोग की बात है कि हमारे पूर्वांचल में एक जिला है देवरिया, उस देवरिया से अगर आप देवरिया स्टेशन पे जाएंगे तो वहाँ से लगभग तीस पैंतीस किलोमीटर की दूरी पे उनका बहुत बड़ा आश्रम है और वो काफ़ी काफ़ी शानदार जगह पे है। सरयू नदी है, सरयू नदी के तट पे है। तो आप कभी जाएं तो खेचरी मुद्रा के विषय में वहां जरूर देखें। आइए अर्थ को समझते हैं। न च मूर्छा भवेतस्य यो मुद्रा वेति खेचरी, यानी कि जो खेचरी मुद्रा का ज्ञाता है उसे न तो कभी मूर्छा होती है, न रोग उसे कष्ट देते हैं, न ही वो कभी कर्मों में लिप्त हो पाता है। खेचरी मुद्रा जो है उसे चित्त, उसका जो चित्त है वो आकाश में विचरण करने लगता है और जिसकी जिह्वा भी अंतरिक्षगामिनी हो जाती है, यानी पीछे की तरफ जाती है, जब कालगोर की तरफ जाती है तो वो अंतरिक्षगामिनी हो जाती है और ऐसा साधक काल के बंधन से नहीं बनता। इसलिए खेचरी मुद्रा योगियों के द्वारा प्रशंसनीय है, है ना, और बहुत महत्वपूर्ण मानी जाती है। इस मुद्रा द्वारा जिसने तालु के छिद्र को अवरुद्ध कर लिया है उसके द्वारा कभी शरीर से किसी भी प्रकार का कोई क्षरण नहीं होता है और जब तक कोई क्षरण नहीं होता है व्यक्ति को मृत्यु से संभावना कैसी। यावत बिंदु स्थितो देह तावन मृत्यु भयम कुतः, यानी कि जिसके शरीर में वीर्य है, जो वीर्य तक का भी नाश नहीं कर रहा है, उसको मृत्यु का भय कैसा। तो खेचरी मुद्रा से वीर्यनाश भी रुकता है और खेचरी मुद्रा से ही जीवन का अस्तित्व जो है वो बढ़ा बढ़ता चलता चला जाता है। आइए पचासीवां श्लोक देखते हैं। यावद्वा नभो मुद्रा तावंद द्विन्दुर्नः कक्षति गलितो अपि यदा बिंदु संप्राप्तो योनिमंडले व्रज युद्धम हटाक्षा निबद्धो योनि मुद्राया स एव द्विविधो बिंदु पांडरो लोहिस्तथा पांडरम शुक्रमित्या मित्याहुर्लोहिताख्यं महारजः विद्रु मद्रु संकाशम योनिस्थाने स्थितं रजः शस्य स्थाने वशेद्बिन्दु स्थयोरेक्यं सदुर्लभं बिंदु शिवो रजः शक्तिर्बिंदुरिंदु रजो रवि। यानी देखिए अगेन इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें हैं इसमें, ये भी मार्क आउट करने वाली बात है। अट्ठासी श्लोक तक की बात है, पचासी श्लोक से अट्ठासी श्लोक क्या है। खेचरी मुद्रा में रहते हुए वीर्य का क्षरण कभी संभव नहीं हो सकता, यानी वीर्य नाश नहीं हो सकता है। और फिर भी किसी तरह यदि मान लीजिए वीर्य स्खलित तो होकर योनि में चला जाता है तो उसे हठ शक्ति पूर्वक योनि मंडल से पुनः ऊपर की ओर खींच खींच लेने की क्षमता जो है वो खेचरी मुद्रा के योगियों के पास है। वीर्य सफेद और रक्त वर्ण दोनों तरह का हो सकता है। सफेद वर्ण वालों को शुक्र और रक्त वर्ण वालों को महारज कहा जाता है। मूंगे की तरह जो जिसका वीर्य हो, जिस तरीके का वीर्य हो, वो क्या है, वो योनि स्थान के आसपास में विद्यमान होता है, सामान्यतः महिलाओं में विद्यमान होता है। और इसके क्या कहते हैं, इसके एकाग्र एकात्म होके यानी वीर्य और रज के दोनों के मिलने से एक बड़ी संभावना है और जिससे जीवन का प्रादुर्भाव होता है। लेकिन जो हठ योगी होते हैं उनके अंदर इतनी क्षमता होती है कि वो वीर्य स्खलन को रोक सकें और खेचरी मुद्रा इसमें बहुत बड़ा लाभ देती है। आइए देखते हैं नवासीवां और नब्बेवां श्लोक। उभयोः संगमादेव प्राप्यते परमं वपुः वायूनां शक्तिचालनं प्रेरितं यथा रजः रवि रविडैव कत्वमायाति भवेद्दिव्यं वपुस्तदा शुक्लचंद्रेण संयुक्तं रजः सूर्यसमन्वितं द्वयो समरसिभावं यो जानाति स योगवित शोधनं मलजलानां गण्डनं चन्द्रसूर्ययो रसानां शोषणं सम्य सम्यग महामुद्रा विधीयते। वक्षेन हस्तर हनुर्पीड्यं सुशिरं योनिश्च वामङ्गिन घृणा हस्त हस्ताभ्यान मनुधरान् प्रवृत्तं पादं तदक्षिणम् आपूर्याश्वसेन कुक्षियुगलं बद्यासनेरच शनैरेच्यते देशां पाताकनाशिनीं ननु महामुद्रा निड़ा प्रोच्यते। है। अब आगे ये बड़े अगेन ट्रेडिशनल श्लोक्स हैं और बहुत <clears throat> नेट Jrf में तो उतना प्रश्न नहीं बनता है, लेकिन अर्थ जरूर हमें जानना चाहिए। क्या है, इन दोनों के संयुक्त होने पर परम देह की प्राप्ति होती है। जब वीर्य और रज एक में मिलता है तो एक एक नए देह, एक नए आत्मा जो है उसमें एक आत्मा प्रवेश करती है। वायु को शक्ति के द्वारा जो व्यक्ति संचालित करता है तो उससे रज जो है वो अंतरिक्ष की तरफ प्रेरित होती है और सूर्य से संयुक्त होकर दिव्य शरीर को प्राप्त करती है।
दिव्य शरीर को प्राप्त करती है। इन दोनों की समरसता का जो ज्ञाता है वही योग वेत्ता है। नाड़ियों में स्थित मल के शोधन के लिए सूर्य और चंद्र के संयोगत्व और वात, पित्त और कफ आदि रसों को भली प्रकार से शोषण किए जाने को महामुद्रा की बात की जा रही है कि इसे महामुद्रा कहा जाता है। और वक्षस्थल को थोड़ी से बाई ओर और एड़ी से योनि स्थल को दबाकर जब आप दाहिने पैर को सामान्यतया फैलाते हैं और कुक्षी युगल से श्वास लेते हैं और कुंभक करते हैं, धीरे धीरे श्वास को बाहर निकालते हैं, तो इसे सर्वपापनाशिनी महामुद्रा कहा जाता है। देखिए, महामुद्रा के विषय में बहुत सारे योगियों ने अलग अलग बड़ा विशद वर्णन किया गया है। हमें ये समझना है कि Dhyanbinduupnishad कहता है कि आपको महामुद्रा का भी अभ्यास करना चाहिए। ये क्या करता है, ये वात, पित्त और कफ आदि तमाम प्रकार की मुद्राओं को, तमाम प्रकार की जो जो व्याधियों का कारक बनते हैं उनको कंट्रोल कर लेता है। महामुद्रा जो है इसमें बड़ी ताकत होती है। देशाम पाताक पातक नाशिनी ननु महामुद्रा निर्णा प्रोच्यते, यानी कि ये तो हर प्रकार के पाप का नाश करने वाली है, सर्व पाप नाशिनी है, इसको महामुद्रा कहा जाता है। तो ये इसका अर्थ है। आगे के जो श्लोक हैं वो थोड़े से बड़े हैं, मुझे एक ही बार में इनका अध्यापन करना होगा। और चौरानवेवां श्लोक जो है वो इस पूरे Dhyanbinduupnishad का आ, मतलब मूल कह लीजिए आप, क्योंकि ये जितना बड़ा श्लोक है वो वास्तविकता में बहुत आ, आ, मतलब एक तरीके से कहा जाता है कि किसी अन्य उपनिषद में इस प्रकार का श्लोक नहीं है। मैं संस्कृत में पहले पढ़ देता हूँ, हो सकता है बड़ा लगे, लेकिन आप सुनिएगा। अथात निर्णय व्याख्या से है। हृदय स्थाने अष्टदलं वर्तते, तन्मध्ये रेखावलयं कृत्वा जीवात्मरूपं ज्योतिरूपमातृण वर्तते, तस्मिन् सर्वं प्रतिष्ठं प्रतिष्ठं भवति, सर्वजानाति सर्वकरोति सर्वमेच्चरितम् अहं कर्ता अहं भोक्तां सुखी दुःखी कालं खञ्जो बधिरो मुखकृश स्थूलेन प्रक्रेण स्वतन्त्रावादेन वर्तते, पूर्वदले विश्रमते पूर्वदलं श्वेतवर्णं तदा भुक्तिपरं सरं धर्मो मति भवति, यदाग्रे दले विश्रमते तद्राग्रे दलं रक्तवर्णं तदा निद्रालस्य मति भवति, यदा दक्षिणदले विश्रमते तदक्षिणं दलं कृष्णवर्णं तदा द्वेषकोपमति भवति, यदा नैऋत्यदले विश्रमते तन्न तन्नैऋत्यदलं नीलवर्णं तदा पाप कर्म हिंसा समतिर्भवति, यदा पश्चिम दले विश्रामते, सारी दिशाओं की बात है, यदा पश्चिम दले विश्रमते तत्पश्चिम दलं स्फटिकवर्णं तदा क्रीड़ा विनो विनोदे तमर्ति भवति, यदा व्याख्यादले विश्रमते वायुदलभ्यं मणिक्यवर्णं तदा गमन चलन वैराग्यमतिर्भवति, यदो यदोत्तरदले विश्रामते तदुत्तरदलं पीतवर्णं तदा सुख सुखसंकरं मतिर्भवति, यद यदेशान दले विश्रमते तदीशान दलं वैड वैडूर्यवर्णं तदा दान दिन कृपा मतिर्भवति, यदा संधि।
संधिषु मतिर्भवति तथा वात पित्त श्लेष्म महाव्याधि प्रकोपो भवति तदा मध्ये तिष्ठति तदा सर्वजानति गायति नृत्यति पठ पठ्यानंद करोति। यदा नेत्रश्रमो भवति श्रम निर्भय निर्भयार्थं प्रखरं प्रखरं रेखावलयं कृत्यं मध्ये निमज्जनं कुरुते प्रथम रेखा बंधु बंधुपुष्पवर्णं तदा निद्रावस्था भवति। निद्रा निद्रावस्था मध्ये स्वप्नावस्था भवति। स्वप्नावस्था मध्ये दृष्टं शितु मनुमान संवार वर्ता इत्यादि कल्पनां करोति तदा तदा श्रमो भवति। श्रम निहरा निहरणार्थं द्वितीय रेखा वलयं कृत्वा मध्ये निमज्जनं कुरुते। द्वितीय रेखा इंद्रकूपवर्णं तदा सुसुप्तावस्था भवति। सुसुप्तो कैवल्य परमेश्वर बोधिनी बुद्धिर्भवति नित्य बोध स्वरूपा भवति परमेश्वरं स्वरूपेण प्राप्तिर्भवति। तृतीय रेखा वलयं कृत्वा मध्ये निमज्जनं कुरुते। तृतीय रेखा पारंग वर्णन तदा तुरीय अवस्था भवति। तुरीय केवल परमात्मनं संबंधनं भवति नित्य बोध स्वरूपा भवति तदा शनै शनै परमय बुद्ध्या तृतीय हित संस्थया मनः कृत्वा न किंचति चिंताय प्राणय प्राणापाने ऐक्यं कृत्वा सर्व सर्व विश्वात्म स्वरूपेण लक्ष्य धारति तदा तुरीयं तुरीयाति अवस्था तदा सर्वेषान् आनंद स्वरूपो भवति द्वंद्वातीतो भवति अद्वैत धारणा वर्तते तावतिष्ठति पश्चात परमात्मा स्वरूपेण प्राप्ति भवति इत्यनेन प्रकार प्रकारेण मोक्षे भवति देव आत्म दर्शनोपाय भवन्ति। चातुष्य समायुक्त महाद्वार वायुनः स स्थितो कोणाधमने दृश्यते च्युतः। अब ये है सिर्फ़ एक श्लोक, इसको बोलते हैं चौरानवेवा श्लोक और वास्तविकता में चौरानवेवा श्लोक को मिनी ध्यानोपनिषद भी कहा जाता है। इसका अर्थ भी बड़ा विशद है, मैं एक बार संस्कृत पाठ कर दिया, अब आपको हिंदी में अर्थ बताता हूँ। कि आत्मा के संबंध में बेसिकली चौरानवेवा श्लोक विवेचन शुरू करता है कि हृदय स्थल में आठ दल का कमल है और उसके बीच में एक रेखा है और रेखा वलय बनाकर जीवात्मा ज्योति रूप होती है और ज्योति रूप होकर अणुमात्र में निवास करती है। वह सर्वज्ञाता है, सब कुछ करने वाली है, सब कुछ उसी में प्रतिष्ठित है। उसका ऐसा विचार है कि सभी चरित्रों में मैं ही करता, मैं ही भोगता, मैं ही सुखी, मैं ही दुखी, मैं ही काना, लंगड़ा, बहरा, गूँगा, दुबला, मोटा, पतला सब कुछ हूँ। ये उसके स्वतंत्र व्यवहार की बात है। अष्टदल कमल की पूर्व दिशा वाला दल सफ़ेद रंग का है। उस दल में रहते हुए धर्म और भक्ति भाव और श्रद्धा है। जब आग्नेय दिशा की बात की जाती है तो वो लाल रंग का है और इसमें जो है निद्रा आलस्य युक्त है। जब दक्षिण दिशा की बात की जाती है तो वो काले रंग का है। इसमें द्वेष भाव, क्रोधी स्वभाव की मति रहती है। Dhyanbinduupnishad जो है नैऋत्य दिशा के नीले रंग वाले दल में निवास करने पर पाप कर्म और हिंसक वृत्ति वाली मति रहती है।
इसमें कहना है कि जब स्फटिक वर्ण वाले पश्चिम दल की बात की जा रही है कि जो पश्चिम दल है वो स्फटिक वर्ण का है और इसमें क्या है, क्रीड़ा और विनोद और आनंद और अभिरुचि रहती है। वायव्य कोण जो है वो माणिक्य वर्ण का है और इसमें इसमें घूमने फिरने वाले वैराग्य भाव की ओर झुकाव होता है है ना। जब उत्तर के पीले रंग में जब उत्तर वाले के देखा है तो वो पीले रंग का है, इसमें सुख साधन और सजने संवरने की अभिरुचि होती है। ईशान कोण में वैडूर्यमणि और उसके रंग के दल की बात होती है, इसमें दान, पुण्य, अनुग्रह और अभिरुचि होती है। जब जोड़ों में संधि भाग में मति वास करती है तो उसमें वात, पित्त, कफ और इसमें तमाम प्रकार की बीमारियों का प्रकोप होता है। जब जब संधि भाग में संधि यहाँ पे जहाँ पे जोड़ है वहाँ मति, देखिए बुद्धि और मति ये एक एक ही कॉन्सेप्ट है, लेकिन थोड़ा थोड़ा इसका शाब्दिक अर्थ अलग अलग होता है। जब मति मध्य में रहती है तो कुछ जानने, नाचने, पढ़ने और आनंद योग ध्यान रहता है। जब आंख श्रमशील रहती है तो उसे विश्राम देने के उद्देश्य से पहली रेखा का आश्रय लेकर बीच में जो आंखें बंद होती हैं और जो सपोर्ट सिस्टम आता है, जो पलकों को जोड़ के रखता है, वो वो पुष्प वर्ण का होता है और इसी के कारण से निद्रावस्था प्राप्त होती है। निद्रावस्था के भी बीच में जो स्वप्न की अवस्था रहती है वो भी इसी के कारण से होती है और स्वप्न अवस्था में भी कई बार श्रम करना पड़ता है, उसका भी कारण वो मति ही है। और यही सारी चीजें जो है इसी के कारण से योगी दिग्भ्रमित रहता है। अंत में जाकर धीरे धीरे जब आप इन तमाम प्रकार की मतियों को कंट्रोल करना सीख जाते हैं तो फिर आप आत्मदर्शन कर पाते हैं और आत्मदर्शन के बाद आप धीरे धीरे परमात्मा का साक्षात्कार कर पाते हैं। तो लेकिन उसके लिए आपको पहले आत्मा के स्वरूप को समझना होगा, आत्मा किस कंडीशन में रहती है, कहाँ रहती है, उसके कितने दल हैं, कितने दलों में। बेसिकली ये चौरानवेवां श्लोक आत्मा के विषय में ज्यादा है कि आत्मा कहाँ है, कितने प्रकार के दल हैं, अष्ट दल हैं, उन आठों दलों का क्या काम है, किस प्रकार के थॉट्स, किस प्रकार के विचारणाओं को लेके ये अष्टदल चल रहा है। और इन्हीं अष्टदलों को जब आप समझने लग जाते हैं, विभिन्न प्रकार के भावों को आप कंट्रोल करना सीख जाते हैं, तो आप धीरे धीरे आत्मदर्शन की तरफ चल निकलते हैं और फिर आत्मदर्शन के बाद ही ब्रह्म दर्शन संभव है। पंचानवेवां श्लोक है, पूर्वोक्त त्रिकोण स्थान दुपरि पृथिव्याभि पंचवर्णकम ध्येयम प्राणादि पंच वायुश्च बीज वर्णम च स्थानकम यकारम प्राण बीजम च नील जीत मुत सन्निभम रकारमग्नि बीजम च अपानदित्य सन्निभम। यानी कि पूर्व में कथित त्रिकोण स्थान से ऊपर जितने भी पांच रंग वाले तत्व जो ध्यान देने योग्य हैं, इसके साथ साथ में बीज वर्ण है और जहाँ प्राणवायु होती है उसका भी ध्यान किया जाना चाहिए। और ये नीले बादलों के समान है और ये नीले बादलों के समान प्राण प्राण जो है वो नीले बादलों के समान है। और रकार जो है जो इसमें रकार शब्द है वो आदित्य वर्ण के समान है और ये अपान का बीज है। देखिए प्राण का बीज यह है और अपान जो है उसका बीज क्या है? र है। जैसे होता है ना, यंग रंग छंग टंग तंग पंग दिजाग्रम दिजाग्रम त्रोटया त्रोटया दित्तम कुरु कुरु स्वाहा, आपने मंत्र सुना होगा, दुर्गा सप्तशती में आता है तो सबका बीज मंत्र होता है। तो प्राण का यह है और यह नीले बादलों के समान है और अपान का र है और र आदित्य यानी कि सूर्य जैसे चमकते हैं ना बिल्कुल येलो में, तो उस तरीके का अग्नि का जो स्वरूप है उस प्रकार का बीज है। आइए नाइन्टी सिक्स श्लोक देखते हैं, छियानवेवां श्लोक। लकारम पृथ्वी रूपम व्यानम बंधु बंधुक सन्निभम वकारम जीव बीजम चौदानम शंख वर्णकम। यानी लकार जो है वो पुष्प के रंग का है और ये व्यान का बीज है, और शंख के रंग वाला जो वकार है वो उदान का बीज मंत्र है। तो य य र यंग रंग लंग वंग है ना, ल के बाद व, वकार जो है वो उदान का बीज है। हकारम विवत स्वरूपम च समानम स्फटिक प्रभम हन्नाभिनास्करणम च पदा पादंगुष्ठ संस्थितां द्विसप्तति हस्त सहस्रेणी नाड़ी मार्गेषु वर्तते अष्टविंशति कोटिषु रोम कूपेषु संस्था समान प्राण एकस्तु जीव स एक ही रेचकं त्रयं कुर्याद दृढ़चितं समाहिता शनय समस्त कृष्यं हृत्योरकोटरेः प्राणापानो च पद्यातो प्रणवेन समुच्चरेत् कर्ण संकोचं कृत्वा लिंग संकोचनं तथा मूलाधार सुषुम्ना च पद्मानुनिवाशुभः अमूर्तो वर्ततो नादो वीणादण्ड्य समुत्थितः शङ्खकानादि वैदश्यो मध्यमेव ध्वनिवर्तता तदात्मे राजत्रयत वनोम्नि दिवाकरः कोदंड मध्ये तु ब्रह्मरन्ध्रेषु शक्तितः स्वात्मानं पुरुषं पश्येन स्त्रं लयं गतं रत्नानि ज्योतिसन्नादं तु बिन्दुमाहेश्वरं पदम एव य एव वेद पुरुष स कैवल्यं समुश्रितम् इत्युपनिषत्। इसी के साथ उपनिषद समाप्त होगा। आगे क्या है बताया जा रहा है कि हकार के विषय में बता रहे हैं कि हकार स्फटिक के जैसा है, आकाश रूपी है और ये समान का बीज मंत्र है। हृदय, नाभि, नासिका, कान, पैर और अंगुष्ठ ये सब प्राण के स्थान है। यह बहत्तर हजार नाड़ियों में शरीर के अट्ठाईस करोड़ रोम कूपों में रहता है। मार्क आउट कीजिएगा, अट्ठाईस करोड़ रोम कूपों में ये प्राण रहता है। समान और प्राण बहुत ज्यादा इनमें अलगाव नहीं है, अपितु ये दोनों एक ही है, दोनों एक ही जीव के समान है। चित्त को दृढ़ता से जब आप समाहित कर लेंगे तो पूरा कुंभक और रेचक इन तीनों प्रक्रियाओं का जब आप अभ्यास करने लगेंगे तो धीरे धीरे इनके विषय में आप समझते चलते चले जाएंगे और आप आकर्षित होते जाएंगे। अपान को अवरुद्ध करके आपको ओंकार का उच्चारण करना चाहिए, कंठ को संकोचित करके कंठ को संकुचित करें और लिंग को संकुचित करें और मूलाधार से मूलाधार को भी संकुचित करके मूल बंध का अभ्यास करें। धीरे धीरे आप को शंखनाद जैसी ध्वनि अंतरंग में सुनाई देने लगेगी।
जब आप आकाश रंध्र से गमन करने वाला जो नाद है, जो मोर पक्षी के ध्वनि के समान होता है, जैसे कुहर होती है कू आवाज़ आती है, मोर की आवाज़ आप सुनेगा तो वैसी ध्वनियाँ धीरे धीरे सुनाई लगेंगी, सुनाई देने लगेंगी। और ये कपाल कुहर यानी कि जो आपका फोरहेड है उसके चारों तरफ ये आपको समझ में आने लगेगा। और धीरे धीरे आप देखेंगे कि बंद आंखों के बाद भी सूर्य सूर्य के समान ज्योति आपको दिख रही है। फिर आप धीरे धीरे मन को तल्लीन करेंगे और आप आत्म साक्षात्कार करेंगे। वही रत्नों से ज्योतिष्मान नाद बिंदु महेश का स्थान है जहां आपको आत्म साक्षात्कार होगा। जो भी पुरुष इसको, इसका ज्ञाता है वो कैवल्य पद को प्राप्त कर लेता है। और ये इस प्रकार से उपनिषद ये पूर्ण होता है। यह एव वेद पुरुष स कैवल कैवल्यम समुश्रितः, यानी कि जो भी पुरुष इस बात को समझ लेता है, आत्मदर्शन कर लेता है, वो वही कैवल्य का, वही कैवल्य को प्राप्त कर चुका है। और ये यही उपनिषद है, यही Dhyanbinduupnishad है। कुल मिला जुला के Dhyanbinduupnishad को अगर हम बांटें तो चार हिस्सों में बांटा। पहला हिस्सा बना आ, कैसे कैसे आप अपने अपने मेडिटेशन वाले पॉइंट ऑफ व्यू को कैसे आप देखेंगे, कैसे फाइंड आउट करेंगे, कहाँ कहाँ जाना है, कौन से आसनों की बात है, दूसरे हिस्से में कौन से मुद्राओं की बात है, तीसरे हिस्से में, चौथे हिस्से में आपको कैसे ध्यान करना है, और ध्यान करने के लिए अंत में किसका ध्यान करना है, अल्टीमेट आउटकम है वो है आत्मा का। आत्म साक्षात्कार से संबंधित विषय वस्तु इस पूरे Dhyanbinduupnishad में बताई गई है। तो इसी के साथ ये उपनिषद समाप्त होता है। बहुत बहुत आभार, धन्यवाद, नमस्कार।